हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। BSF Tradesman में जो है 1410 पदों भर्ती निकाली गई है दसवीं पास के लिए। आप में से काफी सारे लोगों ने बोला था सर डिटेल वीडियो लेकर आइए। मैंने एक वीडियो बनाया था, आपको यहाँ वीडियो दिख रहा होगा। वो वीडियो मैंने जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन बताया था। मैंने रिटन एग्जाम वगैरह के बारे में, दौड़ वगैरह के बारे में नहीं डिस्कस किया था। तो आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे रिटन एग्जाम के बारे में, दौड़ वगैरह के बारे में, साथ ही साथ फॉर्म कब से भरे जाएंगे इसकी भी जानकारी बताऊंगा। तो मैंने यहाँ पे सारी जानकारी को लिख रखा है और इसी के माध्यम से आपको समझाऊंगा। ये नया प्रैक्टिस है, शायद आप लोगों को थोड़ा सा ऑड लग रहा होगा, मुझे भी ऑड लग रहा है क्योंकि मैं पहली बार बोर्ड पे आ रहा हूं। तो चलिए आइए देखते हैं सारी जानकारी को और समझते हैं BSF की ट्रेड्समैन की इस vacancy के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, ये vacancy ना सबसे बड़ी vacancy है BSF की इस साल की। देखिए होता क्या है ना, इस BSF में सबसे पहले आपका जो है ना फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है, जो vacancy को और ज्यादा अच्छा बनाता है। यानी पहले आपका जो है दौड़ होगा, Height वगैरह नापी जाती है, फिर जो आगे की प्रक्रिया होती है वो की जाती है। अभी हम समझेंगे एक एक स्टेप को कि क्या क्या प्रक्रिया है, किस किस स्टेज से आपको गुजरना होगा, सब चीज समझेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें ना अगर आप दसवीं के साथ साथ आईटीआई पास है तो भी आवेदन कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं तो कुछ ऐसे पोस्ट जो सिर्फ दसवीं पास पे है उस पर भी अप्लाई कर सकते हैं, और मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकती हैं। तो आइए जान लेते हैं एक एक जो है ऑप्शंस को, एक एक चीजों को। देखिए फ्रेंड्स, ये जो है टोटल पोस्ट है 1410 पद है। पहले हम बताते हैं कि ऑनलाइन कब से होगा। फ्रेंड्स, ऑनलाइन जो है फरवरी में ही स्टार्ट होगा। अभी जो है डीएवीपी की वेबसाइट पे इसका जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, अभी जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ है। डीएवीपी भी एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, पहले डीएवीपी पे आता है, फिर जो है रोजगार समाचार में आता है, फिर जो है ऑफिशियली उस दिन से आवेदन स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये चीज जो है आ चुका है डीएवीपी की वेबसाइट पे, मैं यहां लिख देता हूं, आप सर्च कर सकते हैं डीएवीपी, ठीक है। और देखिए फरवरी माह में इसका आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे आवेदन स्टार्ट होगा मैं आपको एक वीडियो बना के बताऊंगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। फिलहाल देखते हैं, यहाँ पे देखिए आ, मेल के लिए जो है तेरह सौ तिरालीस पोस्ट है, फीमेल के लिए जो सड़सठ पोस्ट है। ऑनलाइन मोड में फॉर्म को अप्लाई करा जाएंगे। अप्लाई डेट अभी जो है कमिंग सून, यानी फरवरी में ही आपको स्टार्ट होंगे, इस चीज को ध्यान रखिएगा। एज जो है 18 से 25 वर्ष होती है, मिनिमम 18 मैक्सिमम 25 वर्ष। अब देखिए यहाँ पे जो है ओबीसी को तीन साल का छूट मिलता है, एससी एसटी को पांच साल का छूट मिलता है। यानी अगर कोई ओबीसी कैंडिडेट्स है तो उनका जो मैक्सिमम उम्र हो जाएगा 28 हो जाएगा। अगर कोई जो है एससी एसटी से है तो उनका उम्र जो हो जाएगा वो हो जाएगा मिनिमम 18 और मैक्सिमम जो हो जाएगा 30 हो जाएगा। तो ये आपका जो है छूट मिल जाता है। बात आती है एलिजिबिलिटी के बारे में। देखिए एलिजिबिलिटी जो है यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे आपको जनरल ओबीसी को सौ रुपये एप्लीकेशन फी देना होता है, और यहाँ पे एससी एसटी को कोई भी और फीमेल को कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं देना है। Salary जो है लेवल थ्री आपको Salary मिलेगा। Salary देख सकते हैं बहुत ही शानदार है, लगभग लगभग तीस से बत्तीस हजार के आसपास आपको Salary जो है स्टार्टिंग बनेगी।
इसमें प्लस अलाउंसेंस वगैरह भी होते हैं। अलाउंसेंस मैंने नहीं लिखा है, जो बेसिक Salary है वो मैंने लिखा हुआ है, अलाउंसेंस एक्स्ट्रा है। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। एलिजिबिलिटी जो है आपको थोड़ा सा समझना होगा अच्छे तरीके से, ताकि आप जो है कैटेगराइज कर पाए कि हम किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। हमने तीन कैटेगरी में जो है एलिजिबिलिटी को डिसाइड किया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देखिए, एक पहला जो है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहला है, फिर दूसरा है, फिर तीसरा है, और यहाँ बताया गया कि किस पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी है। यहाँ पे दसवीं तो पास बोला गया है, लेकिन कुछ ऐसे पोस्ट हैं जिसमें एक्सपीरियंस और आईटीआई मांग रहा है, ट्रेड जैसे कि जैसे कि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से आवेदन करेंगे, पेंटर से, प्लम्बर से या कारपेंटर से, इसमें से किसी भी ट्रेड से अगर आप आवेदन करेंगे तो आप जो है दसवीं पास होने चाहिए, साथ ही साथ आपने आईटीआई किया हुआ है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, या आपको दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, या बोला गया आईटीआई प्लस एक साल का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप यहाँ पे जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो इस ट्रेड वाले में जो है आपको आईटीआई बोला गया है। लेकिन वही देखिए यहाँ पे अगर मान लीजिए आप मोची से आवेदन करना चाहते हैं, दर्जी हुआ, नाई हुआ, सफाई कर्मी, धोबी, माली, अगर इन सब पोस्ट से अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास बोला गया है, और बोला गया है कि ट्रेड की जानकारी होनी चाहिए। ट्रेड की जानकारी मतलब समझिए कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, बस ट्रेड की नॉलेज होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए सपोज आप माली के लिए आवेदन देते हैं, तो जब आपका ट्रेड टेस्ट होगा ना, तो फूल वगैरह के बारे में, बागवानी करने के बारे में, पौधे के बारे में आपसे जानकारी पूछी जाएगी, तो ये ट्रेड की जानकारी। मान लीजिए आप धोबी के लिए आवेदन करते हैं तो ट्रेड की जानकारी होनी चाहिए दसवीं के साथ साथ। तो ट्रेड में क्या पूछे जाते हैं, जैसे कि आपको कपड़ा प्रेस करना, आपको जो है कपड़ा की सफाई करना, ड्रेस जो है वो सब आपको जानकारी होनी चाहिए। सफाई कर्मी में आपको झाड़ू पोछा वगैरह की, नाई में आपसे बाल कटवाए जाएंगे, दर्जी में आपसे जो है कपड़ा सिलवाया जाएगा, मोची जैसे कि जूता चप्पल वगैरह का जो सीते हैं वगैरह है, ब्रश वगैरह करना, ये सब, तो ये ट्रेड टेस्ट आपके होंगे, ये यहाँ पे बोला गया है। अब बात आती है तीसरे ग्रुप की, जिसमें बोला गया है कुक, वेटर, वाटर कैरियर, कसाई। इन सब पोस्ट के लिए दसवीं तो पास होनी चाहिए, प्लस आपको जो है स्किल सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए नेशनल स्किल डेवलपमेंट से। यही नहीं आपको इसमें सर्टिफिकेट बोला गया है, देख रहे हैं ना, ये वाले जो पोस्ट है, ये वाले पोस्ट, इस वाले पोस्ट में जो है आपको जो है सर्टिफिकेट जो है मांगे गए हैं। बाकी ये जो ऊपर बीच वाला जो है दो नंबर का जो है उसमें कोई सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा कि किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, एलिजिबिलिटी क्या है। आपको एलिजिबिलिटी से जो भी कंफ्यूजन होगा दूर हो गया होगा। अब हम बात आती है Height के बारे में और जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस वो क्या है। पहले यहाँ पे समझिए सिलेक्शन प्रोसेस। देखिए सबसे पहले आपका पीएसटी होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, इसके बाद से पीटी होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपकी Height नापी जाएगी, चेस्ट नापे जाएंगे, डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक करे जाएंगे, ऑनलाइन फॉर्म वगैरह, Admit Card वगैरह। उसके बाद से आपको पीटी होगा, पीटी में आपका जो है दौड़ होगा, कुछ और जो है फिजिकल एक्टिविटी वगैरह कराई जाएगी। यहाँ पे देखिए मैंने लिखा हुआ है दौड़ कितना होता है किसके लिए। उसके बाद से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, फिर आपका ट्रेड टेस्ट, रिटन टेस्ट और मेडिकल। ट्रेड टेस्ट में क्या होगा, तो जिस पोस्ट से आप आवेदन करेंगे उसके लिए जो है जानकारी आपसे इकट्ठा होनी चाहिए और उसके बारे में आपसे पूछे जाएंगे ट्रेड टेस्ट में। तो ये आपको समझ में आ गया, जो है पहला ये होता है, फिर दूसरा, फिर यहाँ पे तीसरा और फिर जो है चौथा, फिर रिटर्न एग्जाम, फिर आपका मेडिकल, लास्ट में मेडिकल आपका होगा। और देख रहे हैं ना रिटर्न एग्जाम कहाँ पे है, तो इसमें सिलेक्शन होने का चांस बहुत ज्यादा होता है और बहुत ही शानदार vacancy होती है। लेवल थ्री Salary जिसमें लग गया ना फ्रेंड्स, वो vacancy जो है खूबसूरत हो जाती है। हालांकि दसवीं पास पे जो है लेवल वन की vacancy देखने को मिलती है, लेकिन BSF ऐसा संस्था है जो लेवल थ्री जो है आपको स्टार्ट करता है दसवीं पास पे, क्योंकि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपका जो पीटी एंड पीएसटी होगा वो देखिए Running आपको जो है पांच किलोमीटर करनी है चौबीस मिनट में मेल कैंडिडेट्स को, देख रहे हैं ना मेल को। Height आपकी मेल की होती है एक सौ सड़सठ दशमलव पांच सेंटीमीटर, एस सी एस टी की Height नापी जाती है एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ये मिनिमम है Height, आपकी ज्यादा है तो और बढ़िया है। अब यहाँ पे देखिए चेस्ट जो है बोली गई है अठहत्तर से तिरासी सेंटीमीटर। अगर आप हिल एरिया से आते हैं, पहाड़ी वगैरह से, जम्मू कश्मीर से, लद्दाख वगैरह से, तो आपके लिए Height में छूट है। इसके लिए आपको एक बार डिटेल नोटिफिकेशन देखना होगा, क्योंकि अलग-अलग उन्होंने जो है बहुत सारे राज्य का, अलग-अलग राज्य के डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है वो लोग मतलब Height में छूट दिए हुए हैं। तो मैं नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से जो है ये देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपकी Height और चेस्ट में जो है हील के अकॉर्डिंग जो है छूट मिलेगी। बाकी यहाँ पे ध्यान देना है आप लोग को, मिनिमम Height जो है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को जो है एक सौ सड़सठ दशमलव पांच सेंटीमीटर होनी चाहिए, एससी एसटी को जो है बासठ दशमलव पांच सेंटीमीटर होनी चाहिए। वही कोई फीमेल है तो फीमेल का देख सकते हैं यहाँ पे मिनिमम एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर और एससी एसटी को एक सौ पचास सेंटीमीटर। हिल एरिया से आते हैं तो एक सौ पचपन सेंटीमीटर है। अब फीमेल को कितना दौड़ना है तो वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर दौड़ना है साढ़े आठ मिनट में, जो कि बहुत ही आसान है। ये भी बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आपका जो दौड़ है वो बहुत आसान है। अब बात आती है रिटन एग्जाम की फ्रेंड्स। रिटन एग्जाम आपका क्या होता है, देखिए रिटन एग्जाम आपको मैथ से क्वेश्चन आएंगे पच्चीस, रीजनिंग से जो है पच्चीस क्वेश्चन, जीके जीएस से पच्चीस क्वेश्चन, हिंदी या इंग्लिश से पच्चीस क्वेश्चन। इसमें से आप कोई भी एक सॉल्व करेंगे, तो हिंदी सॉल्व करिए तो इंग्लिश सॉल्व करिए। यहाँ पे टोटल मार्क्स सौ होते हैं, आपको जो है डेढ़ घंटे की टाइमिंग मिलती है, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होता है आपका रिटन एग्जाम में। तो ये रिटन एग्जाम है, अगर आप जनरल कंपटीशन की रेगुलर बेसिस पे तैयारी कर रहे हैं तो आप इजीली जो है रिटन एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे, जो कि बहुत ही आसान है। जो कि देख सकते हैं math, reasoning, GK GS, Hindi या इंग्लिश से क्वेश्चन रहते हैं, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन, पच्चीस पच्चीस मार्क्स के, कोई निगेटिव मार्किंग आपको नहीं होता। ये मिनिमम पासिंग मार्क्स होते हैं, ये वाला जो होता है। अब यहां पे आपको समझ में आ गया सारी जानकारी। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है फ्रेंड्स, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको इसी प्रकार का वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि क्या मैं इस प्रकार के और वीडियो लेकर आऊं कि ना लेकर आऊं, क्योंकि आप लोगों ने काफी सारे आर्मी के जो नए Syllabus बदलाव हुए, नए चेंजेस हुए हैं, उसके ऊपर आप लोगों ने काफी सारे कमेंट किए थे, तो उसके ऊपर भी मैं सोच रहा हूँ वीडियो बनाने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी समझ में आ गया। अगर आपको नोटिफिकेशन देखना है, डाउनलोड करना है, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहां से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। फरवरी इसी महीने में जो है इसका ऑनलाइन शुरू हो जाएगा। जैसे ऑनलाइन शुरू होगा मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।